आप सभी ने फ़ोन बुक शायद देखा हो, आज के टाइम पे तो नहीं, लेकिन पहले फ़ोन बुक आता था। फ़ोन बुक में क्या होता था कि अलग लोगों के जो कॉन्टैक्ट नंबर होते थे, लैंडलाइन नंबर या फिर मोबाइल नंबर होते थे, वो उस फ़ोन बुक में लिखे होते थे। और अगर आपको किसी अथॉरिटी से या फिर किसी भी पर्सन से कॉन्टैक्ट करना था और आपके पास मोबाइल नंबर नहीं है, तो आप उस फ़ोन बुक को परचेज करते, उस फ़ोन बुक में से आप उसका मोबाइल नंबर या लैंडलाइन नंबर निकालते और जो है आप उसे कॉन्टैक्ट कर सकते थे। इसी तरीके से डिक्शनरी आपने देखी होगी। डिक्शनरी क्या है, वो आप सभी यूज़ करते होंगे। वहाँ पे क्या होता है कि आप किसी भी वर्ड्स की मीनिंग अगर आपको नहीं पता है तो किसी भी वर्ड की मीनिंग जो है आप वहाँ पे फाइंड आउट कर सकते हैं। वहाँ पे आपको क्या है, अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में सारे वर्ड्स जो है आपको लिखे होते हैं ए बी सी डी के फॉर्म में, और आप जो है जिस भी वर्ड की मीनिंग फाइंड आउट करना चाहते हैं उस डिक्शनरी को खोलेंगे और वहाँ पर आप उसको फाइंड आउट कर सकते हैं। तो सेम वही चीज़ Database है। यही क्या है, ये फ़ोन बुक, डिक्शनरी, ये क्या है, ये नॉन कंप्यूटराइज्ड Database है। Database means organised collection of data, यानी कि यहाँ पे डिक्शनरी में क्या है, organised collection of word meanings है। फ़ोन बुक में क्या है, organised collection of mobile number या कॉन्टैक्ट नंबर्स है, तो वो क्या है, वो Database कहलाता है। इसी तरीके से जब आप कस्टमर की डेटा, स्टूडेंट का डेटा, सेल्स का डेटा या फिर एम्प्लॉय का डेटा जब आप उसको जो है कंप्यूटराइज फॉर्म में रखते हैं स्टोर करके, तो वही चीज़ क्या कहलाता है, Database कहलाता है। तो a database is an organised collection of data so that it can be easily accessed and managed. यानी कि जो Database होता है वो क्या होता है, ऑर्गेनाइज्ड कलेक्शन ऑफ डेटा होता है, जिससे कि उसको आप आसानी से एसेस कर सको, यूज कर सको, उसको मैनेज कर सको। अब नॉन कंप्यूटराइज्ड डेटा है तो फोन बुक है या फिर डिक्शनरी है, उसमें जो एक बार प्रिंट हो गया तो उसको आप दोबारा एडिट नहीं कर सकते हो, या तो दोबारा दोबारा उसकी जो है कॉपी प्रिंट होगी। लेकिन कंप्यूटराइज्ड Database में क्या होता है कि वहाँ पे अगर कोई गलती होती है, कोई मिस्टेक होता है, आप उसको जाके एडिट कर सकते हो, उसको दोबारा से सेव कर सकते हो, उसको रिट्राइव कर सकते हो, उसको आसानी से एक्सेस कर सकते हो। तो Database क्या हो गया, ऑर्गेनाइज्ड कलेक्शन ऑफ डेटा। वो डेटा कस्टमर का डेटा हो सकता है, अगर आप कॉलेज में हो तो आपका, आपकी मार्क्स हो गए, आपके मोबाइल नंबर हो गए, आपका एड्रेस हो गया, आप एम्प्लॉय हो किसी ऑर्गेनाइजेशन का तो आपकी एम्प्लॉय आईडी होगी, आपका एज हो गया, आपकी क्वालिफिकेशन होगी, आपको सैलरी कितनी मिलती है, आप कितने दिन एब्सेंट थे, कितने दिन प्रेजेंट थे, कितने दिन लीव पे थे, ये सारी डिटेल्स जो है वहाँ पे आप जो है इकट्ठा कर सकते हो। उसी को जो ऑर्गेनाइज्ड कलेक्शन ऑफ डेटा होता है वही चीज़ Database कहलाता है। So that computer program can easily and quickly find access the needed data. तो Database क्यों तैयार किया जाता है, जिससे कि आसानी से जो कंप्यूटर प्रोग्राम है वो आसानी से और जल्दी से जो है नीडेड डेटा को आइडेंटिफाई कर ले, फाइंड आउट कर ले। अगर आप किसी सिस्टम में पूरा डेटा आप जो है स्टूडेंट का सेव करके रखे हैं तो आप आसानी से कंट्रोल एफ का यूज़ करके किसी भी स्टूडेंट का डेटा जो है फाइंड आउट कर सकते हैं। किसी स्टूडेंट की मार्क्स को आपको जानना है कि कौन से सब्जेक्ट कितने मार्क्स आए हैं, तो अगर वो डेटा आपके पास सेव है तो आप कंट्रोल एफ करके उस स्टूडेंट का डेटा, उस स्टूडेंट का मार्क्स जो है आप फाइंड आउट कर लेते हैं। तो Database क्या करता है, आपको ईजिली और क्विक एक्सेस जो है प्रोवाइड करता है डेटा को। One can organise data into tables, rows, columns and index it to make it easier to find relevant information. तो जो Database में जो डेटा ऑर्गेनाइज होता है उसको हम टेबल में, रोज में, कॉलम्स में या फिर इंडेक्स में जो है ऑर्गेनाइज करते हैं, जिससे कि हमें आसानी से वो रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन हमें आसानी से मिल जाए। अब ये जो Database को जो डेटा इसमें जो फीड करना, डेटा को मैनेज करना कौन करता है, डेटा हैंडलर्स। कौन करते हैं? डेटा हैंडलर्स, या फिर इनको डेटा एडमिनिस्ट्रेटर भी कहते हैं या एंड यूजर। ये लोग क्या करते हैं? डेटा को हैंडल करते हैं, उसको मैनेज करते हैं, उसको अपडेट करते हैं, उसको एडिट करते हैं, वही Database को क्रिएट करते हैं। The main purpose of the database is to operate a large amount of information by storing, retrieving and managing data. तो मेन पर्पज क्या होता है Database का कि आप जो है लार्ज अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन है उसको आसानी से स्टोर कर सकें, उसको रिट्राइव कर सकें जब भी आपको चाहिए, और उसको मैनेज कर सकें, यानी कि आपको कोई एडिट करना है, कुछ डिलीट करना है तो आप उसको जो है मैनेज कर सकें। तो यही चीज़ Database कहलाता है। तो Database क्या हो गया? ऑर्गेनाइज्ड कलेक्शन ऑफ डेटा, यानी कि रेलेवेंट डेटा, एम्प्लॉय का डेटा है अलग, कस्टमर का डेटा अलग, और जो है स्टूडेंट का डेटा अलग, सेल्स का डेटा अलग। तो आपने क्या किया, वो पूरा स्टोर करके रखा है किसी हार्डवेयर में, किसी स्टोरेज डिवाइस में, तो वही चीज़ आपका क्या हो जाएगा, Database हो जाएगा। बात कर लें एलिमेंट ऑफ Database में, तो जैसा कि आप फिगर में देख रहे होंगे तो ये क्या है, एक टेबल है, ठीक है। इस टेबल में आपको कुछ कैरेक्टर्स दिख रहे होंगे, जैसे अल्फ़ाबेट हो गए, नंबर्स हो गए, वो चीज़ क्या कहलाते हैं, कैरेक्टर कहलाते हैं। कैरेक्टर यानी कि Database में डेटा है, डेटा में कैरेक्टर्स होंगे ना, नंबर्स होंगे, मोबाइल नंबर होंगे, अल्फ़ाबेट होंगे, डेसिमल्स होगा, वो सब क्या है, वो कैरेक्टर शो करते हैं। डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर्स जो है वो फील्ड्स में आते हैं। फील्ड क्या है, store one type of detail, जैसे कि फर्स्ट नेम, तो यहाँ पे फर्स्ट नेम में सभी जो स्टूडेंट होंगे या फिर सभी जो एम्प्लॉय होंगे उनका पहला नाम आ जाएगा, तो इसको हम फील्ड कहते हैं। दूसरा फील्ड क्या है, लास्ट नेम। लास्ट नेम यानी कि हर एम्प्लॉय का लास्ट नेम क्या है। एड्रेस तीसरा फील्ड है, तो एड्रेस उसमें आ जाएगा। तो एक टाइप को डेटा, एक टाइप के डेटा को एक फील्ड में स्टोर करता है। Record, record means collection of related field. तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे जो है सिर्फ एम्प्लॉय का डिटेल है, या फिर सिर्फ जो है, अ, स्टूडेंट का डिटेल है, या फिर सिर्फ सेल्स का डिटेल है, तो ये एक रिकॉर्ड हो गया। फाइल्स, फाइल्स क्या हो गया, कलेक्शन ऑफ रिलेटेड रिकॉर्ड, यानी कि बहुत सारे, अ, रिकॉर्ड्स का जो रिलेटेड रिकॉर्ड्स हैं उनका कलेक्शन। और जब बहुत सारे फाइल्स को जो है आप एक जगह पे सेव कर लेते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, Database कहते हैं। क्लियर। तो ये Database का एलिमेंट कह सकते हैं आप। कैरेक्टर होता है, कैरेक्टर से फील्ड्स बनते हैं, फील्ड में रिकॉर्ड बनते हैं, रिकॉर्ड से बहुत सारे फाइल्स बनते हैं, बहुत सारे फाइल से Database बनता है। होता नहीं कि आप एम्प्लॉय का फाइल ले आइए, अब सपोज कि एक ही कॉलेज में दस स्टूडेंट पढ़ रहे हैं तो दस स्टूडेंट के अलग अलग फाइल बनते हैं, हर फाइल के अंदर जो है उसके अलग अलग रिकॉर्ड होंगे कि उसने फीस कितनी दी, उसके मार्क्स कितने आए, उसने सेशनल एग्जाम कौन से दिए। तो ये जो अलग अलग फील्ड्स हैं उसके रिकॉर्ड बनते हैं एक स्टूडेंट का, और बहुत सारे स्टूडेंट का रिकॉर्ड वो फाइल कहलाता है, और फाइल से Database तैयार हो जाता है। क्लियर। तो ये Database होता है। Wish you all the best, keep watching.